नजकार सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है आपके साथ में मुदला साजाहानपूर से एक अजीवो गरीवा मामला सामने आया है जिहां एक पती अपनी पत्नी के होती हुए भी अपनी प्रेमिका से साधी रचाना था उसके बाद क्या हुआ जिहां आपको पूरी खबर बताते हैं साजाहानपूर के तिलहर का रहने वाला गौरो गुपता सोमबार को बरेली के पसुपतिनाथ मंदिर में अपनी प्रेमिका से साधी करने जा रहा था जिहां साधी सामरो की तैयारी पूरी हो चोखी थी इसी बीच किसी ने गौरो की पत्नी अर्चना गुपता को उसकी साधी करने के बारे में जनकारी दी अर्चना सोमबार के सुबह ही बरेली के वरिष्ट पूलिस अधिक्छक कर्याले पहुँच गई और वहां पत्ती की साधी को रुकवाने की गुहार लगए वही आपको बता दे कि साज अहानपूर के खुदा गंज निवासी अर्चना गुपता ने पूलिस को बताया कि उसका गौरो गुपता के साध 2006 में साधी हो थी वही गौरो और अर्चना की दो बेटे भी हैं बड़ा बेटा नौ साल का है जब की छोटा बेटा पांच साल का है पूलिस को दी गई सिकायत के अनुसार पांच साल पहले उसके पती गौरो किसी लड़की से प्रेम करने लगा जब अर्चना ने इसका विरोध किया तो उसके साथ मारपिट भी की गई आरोफ है कि तीन साल पहले पती और सास्त ने अर्चना के साथ मारपिट की और उसे घर से निकाल दिया वहीं ससुरालवालों ने उसके दोनों बच्चों को भी उससे छिल लिया इसके बाद अर्चना माईके में आकर रहने लगी वही अर्चना ने पुलिस को बताया कि जब में माईके चली आई तब गौरों ने उस पर तलाग देने का दवा बनाया वही अर्चना के इंकार करने पर गौरों ने कोट में तलाग की अरजी लगाई पूलिस के पहुँचने से पहले गौरो गुपतार उसके घरवाई पूलिस के पहले मौके से फरार हो चुके थे पूलिस को मेरेज हौल में गौरो का एक दोस्त और खाना बना रहे हलवाई मिले वहीं पूलिस अर्चना की सिकायद के अधार पर मामले की इजाज कर रही है किलाल इस कवर में इतना ही बने रहे हमारे साथ धन्यवाद